नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे लालकिताब में फिटकरी से बुध ग्रह को कैसे शांत करें, बुध ग्रह के उपाय किस प्रकार से हम फिटकरी से कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों लालकिताब में फिटकरी को बुध से संबंधित वस्तु बताया गया है। जब कुंडली में सूर्य और बुध इकट्ठे होते हैं तो लाल फिटकरी को उपाय के लिए प्रयोग किया जाता है। बुध हमारी बुद्धि, हमारे विवेक, हमारी वाणी का कारक है। बुध हमारी बहन, बुआ, बेटी का भी कारक होता है। बुध हमारा व्यापार भी होता है। बुध अच्छे ग्रह के साथ बैठकर अच्छा और बुरे ग्रह के साथ बैठकर बुरा प्रभाव भी देता है। इसलिए कुंडली में बुध का मजबूत होना अति आवश्यक हो जाता है। बुध की खराबी की वजह से आप कई बार सही समय पर भी सही फैसले नहीं ले पाते हैं, जिसकी वजह से आपको हाथ से अच्छे अच्छे मौके निकल जाते हैं। बुध खराब होता है तो दांत के संबंधित समस्याएं इंसान को आ जाती हैं। अगर कुंडली में बुध खराब असर दे रहा है तो आप फिटकरी से अपने दांत साफ करें। अगर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा है या कोई वास्तु दोष है तो आप एक कटोरी में फिटकरी भरकर बाथरूम में रख दें। ऐसा करने से फिटकरी हवा में मिल जाएगी और नकारात्मक ऊर्जा को दूर कर देगी। हर महीने आप इस फिटकरी को बदलते रहिए। फिटकरी का प्रयोग नज़र दोष में भी किया जाता है। जिस व्यक्ति को नज़र लगती है उसके सिर से सात बार फिटकरी को एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर आग में डाल दें। जैसे फिटकरी जलेगी वैसे नज़र दोष दूर होता चला जाएगा। अगर घर में बहुत ज़्यादा कलेश रहता है तो आप एक जल का लोटा भरें, उसमें एक टुकड़ा फिटकरी का डालें। सोते वक्त उस लोटे को अपने सिराने रखें और सुबह उस पानी को पीपल के पेड़ में डाल दें। आप हर बुधवार को यह उपाय कर सकते हैं। ऐसा करने से आप देखेंगे कि हमारे घर का कलेश दूर हो गया है। अगर कुंडली में सूर्य और बुध की युति है और यह युति खराब असर दे रही है तो आप लाल फिटकरी का दान करें। इसके अलावा बुध को मजबूत करने के लिए स्टील का बेजोड़ छल्ला अपने हाथ की छोटी उंगली में ज़रूर पहनें। स्टील के छल्ले के बारे में और अधिक जानकारी पाने के लिए या स्टील का छल्ला अभिमंत्रित किया हुआ अपने घर मंगवाने के लिए या वास्तु से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी पाने के लिए या अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाने के लिए आप किसी भी प्रकार की समस्या में हो, आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। जय श्री राम दोस्तों।